गीता में संपुन में जीवन दर्शन है और इसका अनुसरान करने वाला व्यक्ति कभी निरास नहीं होता है गीता में स्रीक्रिष्ण ने बताया है कि समझदार मनुस्य संबंद निवाना कब बंद कर देता है गीता में स्रिकिस्न काते है कि समझदान मनुस्य तब संबंद निवाना बंद कर देता है जब उसके आत्म सम्मान को कहीं न कहीं ठेश पहुंचती है गीता के अनुसार समसाएं व्यक्ति को भले ही अकेला कर देती हैं लेकिन उस समय ही व्यक्ति को पता चलता है कि कौन उसके साथ है और कौन नहीं जीवन में कभी निरास नहीं होना चाहिए क्योंकि कमजोड आपका वक्त है आप नहीं स्री कृष्ण का कहना है कि जो भाग्य में है वह कहीं से भी भाग कर आएगा और जो भाग्य में नहीं है वह आकर भी भाग जाएगा फिर चिंता किस बात की आप सिर्फ कर्म करते रहिए जो सरलता से मिलता रहे उसका मत तो नहीं रहा जाता अक्षर खो देने के बाद समय व्यक्ति और संबंद के मुल्ले का आभास होता है श्रीकृष्ण कहते हैं कि सरील नस्वर पर आत्मा अमर या तत्ध जानने के पर भी व्यक्ति अपने इस नस्वर सरीर पर घमन करता है जो कि बेकार है, शरीर पर घमन करने की बजाए मनुष्य को सत्य स्विकार करना चाहिए स्रीक्रिश्न कहते हैं कि केवल पैसों से आदमी धनवान नहीं होता असली धनवान हो है जिसके पाथ अस्ची, सोच, मदुर, वेवार और सुन्दर विचार होते हैं आसा करता हैं कि आपके उड़ो पसंद आ रहागा, पसंद आ रहागा तो कमन करके जरूर बताइए और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वेल आगन को प्रेस करके वाल पे क्लिक कर लिजिए मुलो जाय स्रीकेस नहीं